Welcome guys F2P 16 ABHISHEK channel में एक बार फिर आप सभी का जोरदार स्वागत है न्यू वीडियो के साथ। क्योंकि आप लोगों को भी मालूम है आईजीजी ने एक नई पोस्ट डाली थी जहां पे PVE मोड के बारे में बात की गई थी और उसी के साथ एक नई बिल्डिंग भी आई है, वो भी हम बात करेंगे और दिखाऊंगा कि उस बिल्डिंग में ऐसी क्या क्या चीज़ें हैं जो आपको पता होनी चाहिए और क्या क्या आया है ये भी मैं आपको दिखाऊंगा, ठीक है। उससे पहले बात करें तो आईजीजी ने काफ़ी अच्छा थंबनेल बनाया, जैसा आप लोग गेम लॉगिन करोगे अपडेट के बाद, पहले अपडेट आएगा उसके बाद आपको लॉगिन करने पर काफ़ी अच्छा थंबनेल बनाया है। और बात करें तो PVE मोड, तो PVE मोड होता क्या है, प्लेयर वर्सेस एनवायरनमेंट होता है, ठीक है। और चलो इसी के साथ बिल्डिंग की शुरुआत करते हैं और देखते हैं कि क्या क्या चीज़ें हैं जो काफ़ी चीज़ें अच्छी अच्छी चीज़ें नहीं कहेंगे, बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं कहेंगे, पर थोड़ा सा अच्छा चीज़ है जहाँ पे आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। अलग अलग तरह के कंपोजिशन यहाँ पे मिलेंगे जहाँ पे आप प्रैक्टिस कर सकते हैं और लिमिट है। चलो पहले दिखा देता हूँ, ठीक है, तुम्हें क्लियर हो जाएगा अंदर का व्यू। तो देखो यार, मैंने कल रात में इसे अच्छे से थोड़ा सा खेल लिया था और यहाँ पे तीन तरह के मोड दिख रहे हैं, जैसे तुम नीचे देख सकते हो इन्फेंट्री मोड, रेंज स्टेज है और क्लेवरी स्टेज है, ठीक है। तो पहले तुम्हें मैं इन्फेंट्री में समझा देता हूँ कहाँ पे है मेरे घोड़े भैया, ठीक है, ये रहे। तुम देखो यार यहाँ पे हर तरह की एक लेवल दिया गया है, ठीक है। ये जितने डिजिट दिख रहे हैं तुम्हें, ये एक लेवल है इनका, मतलब कि तुम एक दिन में केवल पचास लेवल खेल सकते हो। इसमें कई सारे रूल हैं, जैसे तुम यहाँ पे देख सकते हो Trail By Fire, ठीक है। Trail By Fire में कई सारे रूल हैं, पढ़ने वाले अच्छे अच्छे रूल हैं, पर मैं तुम्हें शॉर्टकट में बस समझा दूंगा कि क्या क्या इस इसमें कहा गया है, ठीक है, जिससे तुम बोर ना हो और वीडियो में अच्छे से बने रहो और तुम्हारा भी टाइम बचे, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इन्फेंट्री सेट में। इन्फेंट्री स्टेज में तुम पहले किसी भी बिल्डिंग पे टैप करके यदि चेक करते हो तो जैसे तुम यार नीचे आने के बाद देख सकते हो कि इस रिपोर्ट में इन्फेंट्री का सेट दिया गया है और थोड़ी सी क्लैवरी डाली गई है और बलिस्टा डाली गई है, ठीक है। तो एक तरह से ये पहले इसमें हमने कौन से ट्रूप सेट किए हैं तुम देख सकते हो, ठीक है। जैसा तुम लोगों को भी नॉर्मल मालूम ही होगा कि इन्फेंट्री को मारते काउंटर कौन करता है, हमारा क्लेवरी काउंटर करता है, ठीक है। इन्फेंट्री को यदि मारना हो तो क्लेवरी हम भेजते हैं, रेंज को मारना हो तो इन्फेंट्री भेजते हैं। और साथ ही साथ यदि हम क्लेवरी को हिट करना चाहते हैं, किसी को क्लेवरी सेट को यदि हम हिट करना चाहते हैं तो उसके लिए हम रेंज का यूज़ करते हैं, ठीक है। यार वो पसीना हो रहा, ठीक है। तो यहाँ पे तीन तरह के मोड दिए गए हैं। अभी जो शुरुआती मोड है इसमें काफ़ी सरल है, इसे आप ऑटो पे आराम से खेल के चला सकते हो, इतना मैंने आपको पहले बता दिया। अब मैं बात कर लेता हूँ इसमें दिया क्या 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 गया। यहाँ पे आप जैसे भी बगल में बटन दे सकते हो, सील्ड वाली जो बनी है आपकी इन्फेंट्री वाली, इस पर यदि आप टैप करो तो यहाँ पे आपको ऊपर की तरफ हीरो चूज़ करने का ऑप्शन मिल जाता है। यदि आपको चूज़ करना नहीं आता है तो यहाँ पे आप ऑटो में चूज़ कर सकते हो, ठीक है। बाकी का आपको पता ही है, इन्फेंट्री जब आ, जब मतलब अभी हम इन्फेंट्री स्टेज में है तो क्लेवरी यूज़ करेंगे उसको मारने के लिए, तो हम क्लेवरी वाले हीरोज़ चूज़ करेंगे। तो क्लेवरी वाले हीरोज़ चूज़ करने के लिए हर हीरोज़ के बगल में देख सकते हो सिंबल बना हुआ क्लेवरी का, तो हम उस तरह के हीरोज़ चूज़ करेंगे, ठीक है। तो वो वाले हीरोज़ ले लेते हैं, जो नहीं है तो नहीं लेंगे। और उसके साथ साथ तुम देख सकते हो यहाँ पे नीचे आर्मी लिमिट दी गई है।
और भी देख सकते हो यहाँ से तुम ट्रूप्स सेलेक्ट कर सकते हो, तुम्हारा जो भी मन हो, जिस टाइप में तुम्हें तीन ट्रूप्स, तीन टाइप में ट्रूप्स ले जाने तो थ्री टाइप्स में ट्रूप्स ले जाओ, सिंगल ले जाना तो सिंगल में ले जाओ, डबल में ले जाना तो डबल में ले जाओ, ठीक है। उसके बाद बात करें तो यहाँ पे बैटल कॉन्फ़िगरेशन लिखा हुआ है, ठीक है। और ये देखो परसेंटेज की बात करें तो यहाँ पे जैसे तुम नहीं देख सकते हो टेलीस्कोप, ये जूम करने वाला जो होता है, यदि तुम इसको ध्यान से देखो इस पर टैप करके तो तुम देख सकते हो हम क्लेवरी यूज़ करने वाले हैं, ठीक है। इन्फेंट्री के लिए हम क्लेवरी यूज़ करेंगे और यहाँ पे बूस्ट देखो कितना हो गया, 104%। यदि मैं तुम्हें अपने इस अकाउंट का एक्चुअल जो रियल बूस्ट है ना क्लेवरी का, मैं वो दिखाऊँ ना तो वो है तकरीबन चौंतीस या चौंतीस से सैंतीस के बीच में ही है, ठीक है। चलो मैं एक बार पहले तुम्हें दिखा देता हूँ कि कितना है, क्योंकि इसमें तुम्हें थोड़े से बूस्ट एक्स्ट्रा भी मिल रहे हैं, ठीक है। चलो पहले तुम्हें एक बार यहाँ पे आके दिखा देता हूँ। ये देखो तुम ध्यान से देख लो और इसको थोड़ा सा याद रख लो। मेरा इन्फेंट्री में सैंतीस परसेंट है, रेंज में छत्तीस परसेंट है और क्लेवरी में चौंतीस परसेंट है, ठीक है। तो तुम देख सकते हो सैंतीस, छत्तीस, चौंतीस परसेंट मेरे बूस्ट ने, ठीक है। और यहाँ पे कितना दिखा रहा है मेरा क्लेवरी का, एक सौ चार परसेंट बूस्ट। तो तुम इससे अंदाज़ा लगा सकते हो कि यहाँ पे तुम्हें हर टाइप में एक एक बूस्ट, थोड़ा थोड़ा बूस्ट सब में मिला। लगभग तकरीबन ये तुम्हारा पहुँच रहा है छत्तीस पहुँच रहा है ना, तो ये फिर चार जोड़ लो, चालीस हो गया, चालीस और ये साठ और सत्तर परसेंट बूस्ट आराम से तुम्हें मिल जा रहा है एक सौ चार के हिसाब से, ठीक है। ये तो तुम्हें इसमें बूस्ट मिल गया अटैक का। अब यहाँ पे बात करें, यहाँ पे नीचे जो चीज़ें दी गई हैं, यहाँ पे टैलेंट सेट और क्विक शॉप दिया गया और लीडर भी चूज़ आप कर सकते हो इस हीरोज फाइट के लिए, ठीक है। यदि हम लीडर पे टैप करें तो तुम देख सकते हो जितने टाइप के हमारे पास हीरोज़ हैं उन्हीं में से किसी एक को लीडर बना सकते हो, ठीक है। क्लेवरी के लिए तो हम क्लेवरी चूज़ करेंगे। यहाँ पे बात करें हम सेट की, तो यहाँ पे जो भी तुम्हारे पास सेट हैं गियर्स में, क्लेवरी के या इन्फेंट्री या जो भी सेट तुम्हारे हैं, यदि तुम्हें उससे चूज़ करना नहीं आता है तो यहाँ पे ऑटो सेट कर दो, ऑटोमेटिक ये चूज़ कर लेंगे। और यदि कम गियर्स हैं तो ये वही लेके खेलेगा। दूसरी बात करें टैलेंट में, तो टैलेंट में यहाँ इन्होंने ऑटोमेटिक अपने आप सेट करके रखा है, अदरवाइज़ तुम्हारा मन हो तो तुम अपने हिसाब से फिल कर सकते हो। यदि तुम्हारा नहीं आता है फिल करना तो यहाँ पे ऑटो पे दबा दो, ये देखो जैसे ऑटो फिल हो गया। क्लेवरी वाला हम इस्तेमाल करने वाले हैं सेट, तो क्लेवरी अपने आप फिल हो गया और ओके करके हम यहाँ पे सेव कर सकते हैं। इसके बाद हम यहाँ पे सेव कर लेंगे तो इसके बाद हमारा एक फॉर्मेशन तैयार हो गया इन्फेंट्री का। उसी तरह हम रेंज का भी तैयार कर सकते हैं, क्लेवरी के लिए भी और इन्फेंट्री के लिए भी, ठीक है। तो इस तरह से करने के बाद अब यहाँ पे जो नीचे बैटल दिख रही है, इस पर टैप करने के बाद ये तुम्हारा स्टेज चालू हो जाएगा। अभी के लिए नहीं चालू होगा क्योंकि मैंने कल रात में पहले इसे खेल के पूरा कंप्लीट कर दिया। इसका रूल क्या है, इस गेम का रूल, इसमें ये मतलब जो ये बिल्डिंग है इसका रूल कहता है कि आप एक दिन में केवल ए पचास लेवल तक ही खेल सकते हैं, पचास स्टेज तक ही आप जा सकते हैं, उसके अलावा आगे नहीं, ठीक है। उसके आगे जाने के लिए आपको एक दिन का वेट करना पड़ेगा, अगले दिन का, ठीक है, आने का। एक दिन में केवल आप पचास खेल सकते हैं, वो भी एक स्टेज का बता रहा हूँ। तो यहाँ पे तीन स्टेज हैं, तो कुल मिला के आप डेढ़ सौ स्टेज खेल सकते हैं। और ये सही बताऊँ तो पहला जो इस मतलब मैंने पचास लेवल तक आ गया हूँ, पचास स्टेज तक, इसमें आने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, ईजिली आप पहुँच सकते हो, क्योंकि अभी शुरुआती स्टेज है तो काफ़ी ईजिली थे, सभी में एक एक मतलब एक फ्रंट लाइन थी, तो उसमें समझ आ रहा था कि क्या भेजना। मुझे लगता है आने वाले टाइम में इसमें काफ़ी काफ़ी मतलब हज़ारों में स्टेज है, ठीक है, हज़ारों में, तो वहाँ पे आपको दिमाग लगा के खेलना है। और बात करें यहाँ पे तो मुझे लगता है ये अपडेट इसलिए दिया गया कि आप यहाँ पे प्रैक्टिस कर सकते हैं यदि आप एक एफ प्लेयर हैं, एक यहाँ से थोड़ा सा सीखने का तरीका मिल जाएगा। और हाँ, इसमें कहा गया है कि यदि आपने इसमें टायर फोर भी अनलॉक किया हुआ है तो आप यहाँ पे टायर फोर हीरोज़ भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ट्रूप्स इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। यदि आपने टायर फोर ट्रूप्स नहीं मतलब कि यदि आपने टायर फोर स्टेज नहीं अनलॉक किया है तो आपको टायर वन तो अनलॉक होगा, तो आप टायर वन के ट्रूप्स पाएंगे, टायर टू के भी पाएंगे और टायर थ्री के। यदि टायर थ्री के भी नहीं अनलॉक है तो केवल टायर वन और टायर टू के आप ट्रूप्स पाएंगे। बात करें यहाँ पे ट्रूप्स के बारे में तो ज़रूरी नहीं है कि आपके पास जो ट्रूप्स हैं वही आपको इसमें मिलेंगे। दिखा देता हूँ मैं, मेरे पास एक भी ट्रूप्स नहीं है भाई, एक भी ट्रूप्स नहीं है। ये देखो, एक भी ट्रूप्स नहीं है। लेवल थ्री तक का आ, नहीं, लेवल टू तक का मेरा स्टेज खुला, हाँ लेवल टू तक के टायर तक का मेरा खुला है ट्रूप्स। तो तुम देख सकते हो एक भी ट्रूप्स नहीं है, पर यहाँ पे मेरे को ट्रूप्स मिल रहे हैं। तो यहाँ पे तुम्हें एक लिमिटेड ट्रूप्स मिलेंगे तुम्हारे टायर के हिसाब से, ठीक है। तो तुम देख सकते हो। और यहाँ पे जो मेरी लिमिट है तुम देख सकते हो उन्नीस हज़ार दो सौ है, ठीक है। इतने हीरोज मतलब इतने ट्रूप्स मैं भेज सकता हूँ, ठीक है। इस लिमिट को बढ़ाने के लिए क्या है, ये लिमिट तुम्हारा कैसे इंक्रीज़ करेगा मैं बता देता हूँ। ये लिमिट तुम्हारे स्टेज के हिसाब से बढ़ेगा। जैसे जैसे तुम ऊपर खेलते जाओगे, तुम्हारे जैसे जैसे स्टेज कंप्लीट होते जाएंगे उसके हिसाब से तुम्हारी जो ये स्टेज है, जैसे तुम्हारे देख रहा है कि मैक्सिमम आर्मी जो साइज बूस्ट है, मतलब कि उन्नीस हज़ार दो सौ जो ले जा सकते हो वो और इंक्रीज़ होता जाएगा, वो धीरे धीरे होगा, ठीक है, वो अपने हिसाब से होगा इस गेम में। और बात करें तो इसमें तुम यदि सोच रहे हो कि वाला जो नहीं होता एक बूस्ट आर्मी साइज वाला फिफ्टी परसेंट इस्तेमाल कर लें, ट्वेंटी फाइव परसेंट, तो उसे यूज़ करने के बाद यहाँ पे कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ने वाला, पहले बता देना, ठीक है। यहाँ पे कोई फ़ायदा नहीं, यदि तुम उसको इस्तेमाल कर लेते हो ना तो यहाँ पे कोई फ़ायदा नहीं है, यहाँ इस्तेमाल होगा ही नहीं, ठीक है। तो जैसे यार तुम इसमें देख ही सकते हो नंबर छः पे रूल में लिखा है you can use your maximum army size in trial by fire but can not exceed the maximum army size limit can set by each stage, ठीक है। आर्मी जो इनका साइज है वो हमेशा हर एक स्टेज पे एक फिक्स है, ठीक है। तो आप वहाँ पे उतना ही ले जा सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि आप फिफ्टी परसेंट या ट्वेंटी परसेंट इस्तेमाल करने के बाद। तो देखो यार शुरुआती स्टेज है तो काफ़ी ईजिली आप लोगों से हो भी जाएंगे, क्योंकि ये मेरे से भी काफ़ी ईजिली हो गया था। इसमें बताने के बाद सच बताऊँ तो मुझे लगता है यार कि इसमें जब तुम आगे धीरे धीरे बढ़ोगे ना तो वहाँ पे फिर तुम्हें सीखने को मिलेगा कि कैसे लीडर्स चूज़ करने हैं, उसके बाद क्या कंपोजिशन रखना है, कहाँ पे कितना ले जाना है। ज़रूरी नहीं है कि मैं क्लेवरी को इतना लूँ या इन्फेंट्री को इतना लूँ या कुछ भी हो सकता है, ये तुम्हें सीखने को इसमें से मिल जाएगा, ठीक है। बात करें और इसमें क्या क्या मिलता है तो मैं सबसे पहले बता दूं, यहाँ से तुम्हारी स्टार्टिंग पॉइंट है। जैसे तुम मेरा ये घोड़ा देख सकते हो किबड़ी किबड़ी वाला, ठीक है, यहाँ से खेलते हुए जाएगा, ऑटो पे यहाँ पे टैप कर दोगे ये ऑटोमेटिक क्लियर करता जाएगा। यदि जहाँ पे तुम हार जाते हो वहाँ पे धुआं निकलने लगेगा। उसके बाद यहाँ पे जो बैटल दिख रही ना, ये तलवार वाली आपस में जो ये कटी हुई है, यहीं पे साइड में एक कॉमन सा रिपोर्ट बन के आता है जब किसी चीज़ से तुम हार जाते हो, ठीक है। तो तुम वहाँ पे देख सकते हो क्या था, क्या मैंने भेजा था, कितने कंपोजिशन थे और क्या।
ट्रूप्स भेजा था, ठीक। तो तुम यहाँ से ये देख सकते हो। उसके बाद बात करें तो यार देखो सिक्सटी लेवल पे एक बॉक्स बना हुआ है, ये रिवॉर्ड है, ये तुम्हारा रिवॉर्ड है। हर एक स्टेज पे तुम्हें कुछ ना कुछ इस आर्टिफैक्ट जो शार्ट्स होते हैं वो मिल रहे हैं, बहुत ज़्यादा रेयर वाले नहीं पर इपिक वाले मिल रहे हैं, ठीक है। तुम जैसे देख सकते हो इसमें पाँच मिला है, मैंने कल खेला हुआ था रात में, तो, तो मैं भी तुम्हें दिखा देता हूँ आर्टिफैक्ट शार्ट्स में चल के। तो तुम देख सकते हो आर्टिफैक्ट शार्ट्स खेलोगे तो इतना मिलेगा, मतलब शार्ट्स पाँच मिलेंगे। ऊपर से तुम्हें कुछ एक्सपीरियंस पॉइंट वाले बूस्ट मिल रहे हैं प्लेयर वाले पाँच पाँच सौ के, और कुछ स्पीडअप मिल रहे हैं बहुत ज़्यादा खास नहीं, और गिल्ड कॉइन मिल रहा है, ठीक है। इतना तो हम केवल एक ही बार में कलेक्ट कर लेते हैं। अब हम बात कर लेते हैं तो मैं शार्ट्स दिखा देता हूँ। कल मैंने रात में जब खेला तो ये देखो ये वाला शार्ट्स था जो अभी तक नहीं मिला, मैंने अभी ये नहीं किया हुआ था। ये वाला मेरे को मिल गया, कहाँ चला गया, इपिक का था। तो देखो इपिक में मिला है मेरे को इन्फेंट्री मैक्सिमम एचपी मिल रहा है, इससे डिफेंस मिल रहा है, बैटल फ्यूरी जब ऑन होगा तो इसे हम थोड़ा सा इन्हेंस कर लेते हैं, ठीक है। तो ये भी रहा, एक बार इधर से भी अपडेट कर लेते हैं, ठीक। तो ये रहा हमारा एक सेट, तो ये रहा हमारा एक सार्ट जो हमें बिल्डिंग से, जो हमें Trail By Fire बिल्डिंग से मिला। और आप लोग क्या कहते हो यार इसके बारे में ज़रूर comment करके ज़रूर बताना कि यार ये बिल्डिंग आपको कैसे लगी। और मुझे अभी तो उतना मज़ा नहीं आया, पर आने वाले जो टाइम में है, जैसे जैसे मैं स्टेज को क्लियर करता जाऊँगा, जब मुझे लगता है इसमें तकरीबन आराम से मिनिमम की बात करें तो यार मुझे लगता है मिनिमम में कम से कम एक पंद्रह सौ से दो हज़ार स्टेज तो होंगे एक स्टेज में, ठीक है। इन्फेंट्री की बात कर लो या किसी भी, मिनिमम जो मैं स्टेज बता रहा हूँ वो एक हज़ार से दो हज़ार तो होंगे ये मिनिमम। मैक्सिमम की बात नहीं कर सकते, यहाँ पे कुछ भी हो सकता है, ठीक है। और तुम्हें भी बता दिया मैंने कि एक बार में तुम केवल पचास स्टेज खेल सकते हो किसी भी चीज़ का, ठीक है। उसके आगे ज़्यादा तुम नहीं खेल पाओगे। जैसे देखो मैंने कल खेल रखा है तो यहाँ पे और नहीं खेलने का ऑप्शन दे रहा। और बात करें तो इसमें टोटल तुम डेढ़ सौ स्टेज एक दिन में पार कर सकते हो। लिमिट है ये इसकी एक दिन की, ज़्यादा चर्सी मत बनो इस गेम के, इसलिए इन्होंने एक चीज़ ये सेट करके रखा है, ठीक है। तो बस यार वीडियो में इतना ही, और कुछ चीज़ें तो छूट नहीं रही वैसे तो। अपना आप ज़रूर comment करके बताइएगा कि कैसा लगा यार आपको ये बिल्डिंग। तो यार वीडियो में देखो बस इतना ही। और उसके साथ साथ एक चीज़ मैं और कहना चाहूँगा कि जो लोग हमारे चैनल पे पहले से बने हुए हैं, जो भी हमारे भाई लोग हैं, ठीक है, भाई बंधु, और गिव अवे स्टार्ट हो गया है, तो जो भी चीज़ें पूछी जाए कम्युनिटी चैट में उसका रिप्लाई बराबर करते रहो, और उसी के बिहाफ पे आप लोग को सेलेक्ट भी किया जाएगा। और भी चीज़ें हैं जो जिसके बिहाफ पे आपको सेलेक्ट किया जाएगा, पर वो अभी मैं बता नहीं रहा हूँ, क्योंकि मैं बता दूंगा तो आप लोग फिर उसी के पीछे लगे रहोगे। तो इस तरह से केवल एक ही बंदा अच्छा सेलेक्ट हो पाएगा। मैं उसको सेलेक्ट करना चाहता हूँ जो जो खुद से लॉयल है, मतलब कि खुद से ईमानदार है इस चीज़ में, ठीक है। मतलब कि मैं उसको देना चाहता हूँ जो अपने आप से हमेशा से वीडियो में है मेरे साथ, ठीक है, मैं उसको दूंगा। उसके साथ साथ यार ज़रूर comment करके बताना कि यार ये बिल्डिंग आपको कैसे लगी। तो देखो यार एक चीज़ मैं कहना चाहता था कि भाई हर एक प्लेयर की रेस्पेक्ट करना चाहिए, ठीक है, चाहे वो हाइब्रिड हो या नवी हो या मैं हूँ या मेरे से भी छोटा प्लेयर हो या कोई भी हो, ठीक है। मैं मानता हूँ कि हाइब्रिड इस टाइम पे ज़ीरो हो चुके हैं और अपने टाइम पे वो एक स्टार प्लेयर थे, ठीक है। मतलब कि जब हम लोगों को सीख पता भी नहीं था कुछ भी चीज़ें, तो वो हम लोग को सिखाते थे। तो यार रिस्पेक्ट हमेशा करनी चाहिए, भले आज वो कुछ भी हो। नवी भाई मजाक मजाक में चीज़ें कह देते हैं कि इनको ऐसा कर दे वैसे कर दे, वो कह सकते हैं भाई, ठीक है, पर हम नहीं कह सकते। यदि हम उनके जब बराबर पे आ जाए तब हम कहेंगे, उससे पहले मत कहने की कोशिश करो, ठीक है। तो जैसे यार तुम देखो यार, जब मैं कहना चाहता हूँ जैसे कि तुम लोगों को पता ही है कि ये जो मेरा चैनल है ये मैं एक साल पहले बनाया, ठीक है। और जो हाइब्रिड की बात करें तो वो भाई चार पाँच साल से बना रहा है वो वीडियो, ठीक है। तो इसका मतलब तुम समझ सकते हो कि यार उस टाइम पे यूट्यूब का उतना क्रेज़ नहीं था, पर एक चीज़ को, एक कंटेंट को यूट्यूब पे ला के आप लोग को समझाने वाला जो काम था वो हाइब्रिड ने शुरू किया था, ठीक है। तो यार उस चीज़ को रेस्पेक्ट किया करो, क्योंकि वो एक प्लेयर है, वो बहुत ही बड़ा प्लेयर है। भले ही आज के टाइम पे वो कुछ भी हो, कैसा भी हो, कोई मैटर नहीं करता, क्योंकि उसने अपने टाइम पे उसने वो एफर्ट दिया, लोगों को सपोर्ट किया ताकि लोग इस गेम को जान सके और अच्छे से खेल सके। आज के टाइम पे नवी भाई बहुत अच्छा, मतलब कहे तो यदि आपको वॉर सीखनी हो ना, बैटल सीखनी हो, चाहे वंडर पे हो, किसी भी चीज़ के बारे में, वो नवी भाई बहुत अच्छा समझ समझाते हैं। तो उनको ज़रूर ज्वाइन करो और कुछ भी सीखना हो तो उनको ज़रूर ज्वाइन करो और रिस्पेक्ट हमेशा करो और मजाक हमेशा यार उसके साथ किया करो जो तुम्हारे से छोटा हो, ठीक। और देखो यार मजाक हमेशा उसी के साथ किया जाता है जो तुमसे छोटा हो, ठीक है। हाँ मैं मानता हूँ कि इंडियन में मजाक वजाक चलता रहता है, पर यही मजाक भाई लोग सीरियस भी ले लेते हैं और अच्छा भी नहीं लगता यार। मुझे ये ठीक नहीं लगता कि यार हाइब्रिड को लोग ऐसे कह रहे हैं नॉर्मल। नवी भाई बोलते हैं तो वो समझ भी आता है, चलो ठीक है वो उनके बराबर के हैं और वो लोग आपस में एक दूसरे को जानते हैं, कॉल पे भी कर रहते हैं, ठीक है, तो ये उनके लिए ठीक है। पर यार हम लोग का ये हमारा फ़र्ज़ बनता है कि यार ऐसी चीज़ें नहीं कहनी चाहिए कि भाई हाइब्रिड को ये कर दो वो कर दो ढीमाका कर दो, ठीक है। वो अपने टाइम के एक स्टार प्लेयर थे और आज भी हैं, भले ही वो कुछ भी हों, ठीक है। तो यार ये मैं कहना चाहता हूँ कि यार हमेशा रिस्पेक्ट करते रहो। तो बस यार आज की वीडियो में बस इतना ही। साथ ही साथ यार वीडियो आपको अच्छी लगी तो यार लाइक करिएगा, चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो हम मिलते हैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तो अपना ध्यान रखिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद, जय भारत।